आइए दोस्तों, आज से हम लोग एक नए मैगजीन की शुरुआत करते हैं जो दृष्टि का UTTARPRADESH CURRENT AFFAIRS का मंथली मैगजीन है, उससे शुरू करते हैं। ये उत्तर प्रदेश से संबंधित जितने इंपॉर्टेंट currentaffairs के प्रश्न होते हैं उन सभी प्रश्नों के लिए यह मैगजीन काफ़ी बेहतरीन माना जाता है, जो आपके आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अभी हाल ही में UPPCS मेन, मेंस के सिलेबस में परिवर्तन हुआ है, जिसमें उत्तर प्रदेश विशेष को ऐड किया गया है। तो आपका जल्द ही UPPCS का प्रीलिम्स होने वाला है, तो उसमें संभावना है कि उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। तो विशेष तौर पे जब भी उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो ज़्यादातर currentaffairs का प्रश्न उसमें देखा जाता है। तो इसी के दृष्टिकोण से हम लोग आज के इस सेशन में UTTARPRADESH CURRENT AFFAIRS को शुरू कर रहे हैं, जो अभी हाल ही का यह मैगजीन प्रकाशित हुआ है अप्रैल 2023 का, उससे लिए हैं। और यदि आप सभी कमेंट करते हैं तो हम इसके जनवरी से मार्च तक के मैगजीन को भी कवर करा देंगे। यदि आप लोग कमेंट करके बताएंगे तो फिर उसको भी कवर किया करा दिया जाएगा। तो चलिए हम लोग इससे शुरू करते हैं और आज की इस वीडियो में हम लोग इसमें वन लाइनर फैक्ट के लगभग 70 प्लस प्रश्न हैं उससे कवर करेंगे और उसके बाद जो इसके इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सभी को हम लोग एक एक करके क्रम से देखेंगे। तो आइए हम लोग आज के इस वीडियो में वन लाइनर फैक्ट के प्रश्नों को देखते हैं जो UTTARPRADESH CURRENT AFFAIRS से संबंधित हैं। आइए सीधे प्रश्नों को हम लोग शुरू करते हैं। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न दिया है, 22 फरवरी 2023 को उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया। तो कुल कितना बजट पेश किया? तो छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए। तो ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश किया है। तो कुल कितना बजट पेश किया है? तो छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए। और यह बजट कब पेश किया गया? तो 22 फरवरी 2023 को। अगला देखते हैं, 14 फरवरी 2023 को किस राज्य की मंत्रिपरिषद ने पीएम मित्र योजना के अंतर्गत टेक्सटाइल पार्क की स्थापना एवं भूमि हस्तांतरण के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान की है? तो यह उत्तर प्रदेश ने। ध्यान दीजिएगा, पीएम मित्र योजना के अंतर्गत टेक्सटाइल पार्क की स्थापना एवं भूमि हस्तांतरण के प्रस्ताव को स्वीकृति उत्तर प्रदेश मंत्रिपरिषद ने स्वीकृति प्रदान की है। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां 13 से 15 फरवरी 2023 तक जी ट्वेंटी की बैठक आयोजित की गई। तो जी ट्वेंटी की बैठक उत्तर प्रदेश में कहां आयोजित की गई है? तो लखनऊ में आयोजित की गई है। हाल ही में 10 से 12 फरवरी 2023 तक आयोजित Uttar Pradesh global investors summit में सिंगापुर की कुल कितनी कंपनियों ने हिस्सा लिया? तो सिंगापुर की कुल 21 कंपनियों ने Uttar Pradesh global investors summit में हिस्सा लिया है।
उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां 1 से 3 फरवरी 2023 तक प्रकृति एवं पक्षी महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया, तो महोबा में इसका आयोजन किया गया है। ध्यान दीजिएगा, पक्षी महोत्सव 2023 का महोबा जिले में इसका आयोजन किया गया है। वह राज्य जो हाल ही में बिजली कनेक्शन देने के मामले में देश का शीर्ष राज्य बन गया है, तो यह उत्तर प्रदेश बना है। वह राज्य जिसने हाल ही में देश व विदेश में राज्यों का नाम रोशन करने वाली विभूतियों को गौरव सम्मान से सम्मानित करने का फैसला किया है, तो यह उत्तर प्रदेश ने। नेक्स्ट है, हाल ही में चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी का कौन सा स्थान रहा? तो तीसरा स्थान रहा। ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी का तीसरा स्थान रहा। बात किया जाए पहला स्थान किस राज्य का था, तो उत्तराखंड का पहला स्थान था। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, उत्तराखंड की झांकी का पहला स्थान था। वहीं दूसरा स्थान महाराष्ट्र की झांकी का था। महाराष्ट्र की झांकी का दूसरा स्थान था और उत्तर प्रदेश की झांकी का तीसरा स्थान था। इस पॉइंट को याद रखिएगा, आने वाले एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया है, तो यह उत्तर प्रदेश सरकार ने। हाल ही में उत्तर प्रदेश नल कनेक्शन की संख्या के संदर्भ में देश के शीर्ष चार राज्यों में शामिल हुआ है। उत्तर प्रदेश राज्य में नल कनेक्शन की कुल संख्या कितनी है? तो पचहत्तर लाख से अधिक है। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी अखिल भारतीय सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार राज्य में कॉलेजों की संख्या के संदर्भ में शीर्ष राज्य है तो उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश कॉलेजों की संख्या में शीर्ष स्थान पर है। हाल ही में इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर बने हैं। ध्यान दीजिएगा, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर बने हैं। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां सोलर प्लांट स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार की नवरत्न company S J V N L that is Satluj Jal Vidyut Vitaran Nigam limited ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ एम ओ यू साइन किया है, तो यह कानपुर में कानपुर में सोलर प्लांट स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार की नवरत्न कंपनी सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड और उत्तर प्रदेश सरकार के मध्य एम ओ यू साइन किया गया है। हाल ही में देश का वह राज्य जहां के मुख्यमंत्रियों ने जनता को डिजिटल इंडिया व इसके उद्देश्यों के बारे में जानकारी करने के लिए डीजी वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, तो यह उत्तर प्रदेश ने।
देश का वह राज्य जिसने हाल ही में परिवारों के लिए सरकारी योजनाओं तक पहुंच को सुगम बनाने के उद्देश्य से एक online portal family ID one family one identity launch किया है, तो यह उत्तर प्रदेश ने। ध्यान दीजिएगा, परिवारों के लिए सरकारी योजनाओं तक पहुंच को सुगम बनाने के उद्देश्य से एक ऑनलाइन पोर्टल, कौन सा ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है, तो इसे याद रखिएगा, family ID one family one identity portal launch किया गया है। किसके द्वारा? तो उत्तर प्रदेश के द्वारा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश के वे स्थान जहां हाल ही में इफ्को के नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का उद्घाटन रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने किया, तो यह आंवला बरेली में और फूलपुर प्रयागराज में किया है। ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश के वे स्थान जहां हाल ही में इफ्को के नैनो यूरिया तरल संयंत्रों का उद्घाटन किया गया, तो आंवला बरेली में और फूलपुर प्रयागराज में इसका उद्घाटन किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट दो हज़ार तेईस का आयोजन हुआ, तो यह लखनऊ में हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान दीजिएगा। यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का आयोजन लखनऊ में किया गया है। उत्तर प्रदेश से संबंधित रहे वह राजनेता जिनको हाल ही में मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया, तो यह मुलायम सिंह यादव को। उत्तर प्रदेश स्थित इलाहाबाद हाईकोर्ट के वे मुख्य न्यायाधीश जिनको हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया, तो किन्हें सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर विंदल को, जो इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, उनको हाईकोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। देश का वह युवा मोटर बाइक रेसर जिनको हाल ही में लखनऊ में आयोजित Uttar Pradesh global investor summit 2023 के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सम्मानित किया गया, तो श्रेयस हरीश को सम्मानित किया गया है। हाल ही में मध्य प्रदेश के संपन्न खेलो इंडिया यूथ गेम में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा रहा? तो चौदहवां स्थान रहा। ध्यान दीजिएगा, खेलो इंडिया यूथ गेम में उत्तर प्रदेश चौदहवें स्थान पर था और खेलो इंडिया यूथ गेम यह मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया। खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के खिलाड़ियों द्वारा जीते गए कुल पदकों की संख्या कितनी थी? तो 36 पदक उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के खिलाड़ियों द्वारा कुल 36 पदक जीते गए थे, जिसमें 6 स्वर्ण पदक, 14 रजत और 16 कांस्य पदक जीते थे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में संपन्न Uttar Pradesh global investor summit 2023 में कुल कितने रुपए के निवेश प्राप्त हुए हैं? तो लगभग तैंतीस लाख पचास हजार करोड़ रुपए।
हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निवेशकों की सुविधा एवं एमओयू के कार्यान्वयन की निगरानी हेतु प्रारंभ की गई ऑनलाइन प्रणाली का नाम है तो निवेश सारथी नाम है। हाल ही में उत्तर प्रदेश ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 में हस्तांतरित हुए कुल एमओयू की संख्या कितनी है? तो कुल इसकी संख्या 19,000 से अधिक है। हाल ही में भारतीय रेलवे द्वारा शुरू किया गया Gaurav deluxe AC tourism train Shri Ram Janaki Yatra Uttar Pradesh में अयोध्या के अतिरिक्त जिन स्थानों पर ठहरेगी वे स्थान है वाराणसी और प्रयागराज है। ध्यान दीजिएगा, भारतीय रेलवे द्वारा शुरू की गई Bharat Gaurav deluxe AC tourism train Shri Ram Janaki Yatra Uttar Pradesh में अयोध्या के अतिरिक्त यह वाराणसी और प्रयागराज में ठहरेगी। अगला देखते हैं, वह देश जहां वह देश जिनके साथ हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया तो सिंगापुर के साथ। ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सिंगापुर के साथ समझौता किया है। देश का वह रा, वह राज्य जिसने हाल ही में बिजली बैंकिंग करने का फैसला किया है तो उत्तर प्रदेश ने। उत्तर प्रदेश सरकार की वह इकाई जो राज्य सरकार द्वारा हाल ही में शुरू की जाने वाली बिजली बैंकिंग प्रणाली की नियामक संस्था होगी तो यह उत्तर प्रदेश विद्युत कॉरपोरेशन होगी। उत्तर प्रदेश के वह उत्तर प्रदेश के वह राजनेता जिनको हाल ही में सिक्किम राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया तो लक्ष्मण आचार्य को। उत्तर प्रदेश का वह राजनेता जिनको हाल ही में हिमाचल प्रदेश राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया तो शिव प्रताप शुक्ला को। हाल ही में वीमेंस प्रीमियम लीग की यूपी वॉरियर्स के यूपी वॉरियर्स ने किस खिलाड़ी को अपना कप्तान नियुक्त किया है तो एलिसा हीली को। 21 से 23 फरवरी 2023 तक इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और रेलवे सुरक्षा बल द्वारा 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया तो जयपुर में किया गया। 21 फरवरी 2023 को भारत ने किस देश के साथ मिलकर दोनों देशों के निवासियों को आपा आसान और तेज सीमा पार लेन देन करने में सक्षम बनाने के लिए एक संयुक्त डिजिटल भुगतान तंत्र शुरू किया है तो यह सिंगापुर के साथ। 20 फरवरी 2023 को नीति आयोग का नया सीईओ नियुक्त किया गया है तो वी वी आर सुब्रमण्यम को। ध्यान दीजिएगा, नीति आयोग का नया सीईओ बी वी आर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है।
20 फरवरी 2023 को केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क अनुभूति समावेशी पार्क की आधारशिला कहाँ रखी? तो नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क अनुभूति समावेशी पार्क की आधारशिला रखी है। 20 फरवरी 2023 को घोषित दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसने जीता? तो द कश्मीर फाइल्स ने। 20 फरवरी 2023 को भारत के वह शतरंज खिलाड़ी जो जर्मनी के इंटरनेशनल मास्टर इल्जा इल्जा स्नाइडर को हराकर देश के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, तो विघ्नेश एन आर बने हैं। तो इन्होंने जर्मनी के इल्जा स्नाइडर को हराकर भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। कौन बने हैं? तो विघ्नेश एन आर बने हैं। गुजरात के पूर्व राज्यपाल जिनका सत्तासी वर्ष की उम्र में 20 फरवरी 2023 को निधन हो गया, तो कौन थे वो? तो ओम प्रकाश कोहली थे। गुजरात के पूर्व राज्यपाल ओम प्रकाश कोहली थे जिनका 20 फरवरी 2023 को निधन हो गया। भारत की वह झील जहां 20 फरवरी 2023 को फ्रोजन लेक मैराथन आयोजित किया गया और जिसके जिसे पहली बार आधिकारिक तौर पर Guinness book of world record में सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में शामिल किया गया, तो यह पैंगोंग त्सो झील लद्दाख में। तो भारत की वह झील जहां 20 फरवरी 2023 को फ्रोजन लेक मैराथन आयोजित की गई और जिसे पहली बार आधिकारिक तौर पर Guinness book of world records में सबसे ऊंची फ्रोजन लेक मैराथन के रूप में शामिल किया गया है, पैंगोंग त्सो झील को शामिल किया गया है जो लद्दाख में स्थित है। 19 फरवरी 2023 को छिहत्तरवें British Academy film awards BAFTA की घोषणा की गई, जिसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है, तो यह all quiet on the western front ने जीता है। 17 फरवरी से 2 मार्च 2023 तक भारत और जापान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास कौन सा? तो एक्स गार्डन एक्स धर्म गार्जियन का चौथा संस्करण आयोजित किया जा रहा है। तो कहाँ पे? जापान के शिकागो शिगा प्रांत के कैंप इमाजू में। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, भारत और जापान के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास कौन सा होता है? तो एक्स धर्म गार्डियन होता है, जिसका चौथा संस्करण जापान के शिगा प्रांत के कैंप इमाजू में आयोजित किया गया। 9 फरवरी 2023 को बासठवीं सेंट्रल जियोलॉजिकल प्रोग्रामिंग बोर्ड की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो दिल्ली में, नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। 9 फरवरी 2023 को टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण करते ही इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 30 साल की उम्र के बाद डेन्यो डेब्यू करने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो सूर्य कुमार यादव बने हैं।
हाल ही में भारत ने अफ्रीका महाद्वीप के किस देश के साथ 12 चीतों को भारत स्थानांतरित करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो यह दक्षिण अफ्रीका के साथ। भारत की वह खिलाड़ी जिन्हें हाल ही में ICC emerging women cricket of the year 2022 चुना गया, तो रेणुका सिंह को। हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का उद्घाटन कहाँ किया? तो यह कर्नाटक के तुमकुरु में। हाल ही में किसने यात्रियों के लिए व्हाट्सएप फूड डिलीवरी सुविधा शुरू की है? तो यह इंडियन रेलवे ने शुरू की है। हाल ही में भारत के किस म्यूजियम कंपोजर के प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड्स 2023 जीता? तो हाल ही में भारत के किस म्यूजियम कंपोजर ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड्स जीता? तो यह रिकी कम रिकी केज ने जीता है। हाल ही में निम्न में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य बना है? तो यह ब्राजील बना है। ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का पूर्ण सदस्य ब्राजील बन गया है। हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने इंडिया एनर्जी वीक 2023 का शुभारंभ किस शहर में किया? तो बेंगलुरु में। हाल ही में किस कंपनी ने भारत में ड्रोन के लिए air traffic management system launch किया है? तो यह स्काई एयर ने लॉन्च किया है। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण 2022-23 का उद्घाटन किया? तो गिरिराज सिंह ने। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने महिलाएं मूल्यनिष्ठ समाज की नींव थीम पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? तो यह हरियाणा में इसका उद्घाटन किया था। हाल ही में इंटरनेशनल टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में दो देशों के लिए शतक जड़ने वाले दूसरे क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो यह गैरी बैलेंस बने हैं। कौन सा बैंक क्यूआर कोड आधारित काइन वेंडिंग मशीन लॉन्च करने के लिए एक पायलट परियोजना शुरू करेगा? तो यह भारतीय रिजर्व बैंक। हाल ही में मॉनिटरी पॉलिसी समिति ने समिति ने रेपो रेट को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो 6.5 प्रतिशत किया है। तुर्की और सीरिया, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तुर्की और सीरिया के हाल ही में आए भूकंप में राहत कार्य संबंधी भारत द्वारा चलाए जा रहे अभियान को क्या नाम दिया गया? तो ऑपरेशन दोस्त नाम दिया गया। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तुर्की और सीरिया में आए भूकंप में राहत कार्य संबंधी भारत द्वारा चलाए गए अभियान का नाम ऑपरेशन दोस्त है। हाल ही में पाकिस्तान के किस विकेट कीपर बल्लेबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो कामरान अकमल ने। हाल ही में नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन ने किस भारतीय को नेपाल की पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया? तो मोंटी देसाई को। मोंटी देसाई को नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन ने नेपाल की पुरुष क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया है।
हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने पूर्वोत्तर राज्यों के युवाओं और देश के अन्य हिस्सों के युवाओं के बीच सहानुभूति पैदा करने के उद्देश्य से युवा संगम पोर्टल लॉन्च किया है? तो यह धर्मेंद्र प्रधान ने। हाल ही में किस कंपनी ने हैवी ड्यूटी ट्रकों के लिए भारत की पहली, कौन सी? तो भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित तकनीक लॉन्च की है, तो रिलायंस ग्रुप ने। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो यह एरन फिंच ने। हाल ही में ग्रीन बांड लॉन्च करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय कौन बन गया? तो इंदौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बना है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ग्रीन बांड लॉन्च करने वाला देश का पहला नागरिक निकाय कौन बना है? तो यह इंदौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेट बना है, कॉरपोरेशन बना है। हाल ही में नए भारतीय सेना उप प्रमुख के रूप में किसे नामित किया गया? तो lieutenant general M V Suchinder Kumar को। हाल ही में बीसीसीआई ने महिला प्रीमियम लीग के टाइटल स्पॉन्सर के रूप में किसे चुना है? तो टाटा ग्रुप को। हाल ही में बाफ्टा अवार्ड शो 2023 में किस फिल्म ने सात अवार्ड्स अपने नाम किए? तो यह All Quiet on the Western Front ने। हाल ही में UIDAI द्वारा जारी नए एआई चैटबॉट का नाम क्या है? तो आधार मित्र है। हाल ही में वह भारतीय अस्थायी प्रतिनिधि जिसे संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता अध्यक्ष चुना गया, तो यह रुचिरा कंबोज को। ध्यान दीजिएगा, भारतीय वह भारतीय जिन्हें अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर संयुक्त राष्ट्र सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्ष चुना गया है, तो रुचिरा कंबोज को चुना गया है। तो दोस्तों, इसी प्रश्न के साथ हम लोग UTTARPRADESH CURRENT AFFAIRS के वन लाइनर फैक्ट के प्रश्नों को कंप्लीट देख लिए हैं। आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा, आप लोग अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। साथ ही में चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।